हेई यो वाट्स अप गाईज वेलकम बैक टू होगवेट्स केमिंग तो क्या हल चाल आप सभी का तो दोस्तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप एशिया सर्वर के एस टायर में या क्राउन में या कॉनकर में बोट्स कैसे ढूंड सकते हैं और कहां पर आपको मिलेंगे तो दोस्तो मैं आपको कुछ locations बताऊंगा जहांपर आपको starting में 2-3 boats अराम से मिल जाएंगे तो दोस्तो इस वीडियो में पूरा जरूर बने रहें क्योंकि इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि match लगाना कैसे है जिसमें आपको boats मिल जाएं सो बिना time waste करते हैं चलते हैं अपने वीडियो की तरफ तो सबसे पहले चलते हैं अपने match making में यहाँ पर दोस्तो left side के सबसे नीचे settings में जाना है वहाँ पर दोस्तो आपको match by language जो है उसे enable करकर first language English Hindi को छोड़कर आप को इसी भी select कर लो तो दूसरी को select कर लो second को empty land दो और दोस्तो जो आपका drop tactic का है उसी disable रखना है याद रखना उसके बाद दोस्तो आप match को start कर दे सेंपल से start करने के बाद दोस्तो क्या करना है वो मैं आपको बताऊंगा लेकिन उससे पहले दोस्तो मेरे channel को कर देना subscribe जिनोंने अभी तक नहीं कर रहा है और गंटे भी दबा देना नई videos की notification के लिए तो हमारा match हो चुका है start देखिए दोस्तो आपको कुछ पानी के साथ वाले जो चोटे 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 compound होते हैं वहाँ पर उतरना है आप किसी भी जगा में उतर सकते हैं पर याद रखे पानी के साथ वाले चोटे compound जहां पर 4-5 घर होते हैं देखिए दोस्तो यहाँ पर side में से कोई सी भी जगा select कर लिए मैंने ये वली करी है तो मैं यहाँ पर उतरने वाला हूँ तो मैं आपको अगर जाकर दखाता हूँ कि आपको boats कैसे मिलेंगे तो नीचे उतर कर आपको एक trick को apply करना होगा जिससे आपको boats मिल जाएंगे 2-3 तो सबसे पहले दोस्तो नीचे उतर कर आपको 2-3 घरों में loot करनी है loot करनी है इसलिए क्योंकि आपको एक अच्छी जी गन चाहिए कि आप अगर boat आजाए तो उसे मार सकते हो वैसे तो दोस्तो आप boat को pistol से भी मार सकते हो पर फिर भी आप एक अच्छी सी gun डोंड लो क्योंकि हो सकता है कि यहाँ पर real बंदे भी आजाएं तो उन्हें मानने के लिए आपके पास अच्छी सी gun होनी चाहिए तो आप यहाँ पर राम से दो तेन चार घरों में लूट कर सकते हो क्योंकि जो boat वाली trick है वो उसको आने के लिए एक अदा मिनट लग जाता है तो दोस्तो जैसे ही आपको कोई gun मिले अच्छी सी तो जो main trick कैप बोड लाने के लिए वो मैं अभी बताने वाला हूँ आपको तो दियान से सुनिएगा जैसे देखी दोस्तो मुझे M16 मिल चुकी है तो मैं यहाँ पर यह उठाकर घर से बाहर जाता हूँ और बाहर जाने के बाद दोस्तो बोड फायर करनी है आपको जैसे एक बार फायर करी उसके बार रिलोड कर ली फायर करी रिलोड कर ली ऐसे दोस्तो आपको चार पांच बार बोड फायर करनी है जैसे की बोड करते है उसके बाद दोस्तो आपको घरों के इदर उदर कि मुझे बोट कहां पर मिला है क्योंकि आपका ज्यादा टाइम ना वेस्ट हो इस विडियो में वीडियो को फॉरवर्ड कर देता हूं सो देखिए दोस्तो मैंने कुछ देर इदर अदर ढूंडा है बोट को तो मुझे यहां पर जाकर देखी वो बगगी के पास देखा सड़क पर तो देखिए दोस्तो वो एक बोट है तो मेरी जो पहली किल्ए वो बोट से हो चुकी है सो दोस्तो आगे भी मुझे एक आदा बोट मिला है तो वो भी मैं आपको फॉरवर्ड करकर दिखाता हूं कि वो कैसे मिला है इसके बाद दोस्तो देखिए यहां पर इसमें से मुझे सकारल मिल चुकी है तो इसमें से आपको बुलूट भी अच्छी मिल जाएगी तो आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है कि आपके पास लूट नहीं होगी सो दोस्तो आपको थोड़ा सा डूणना है फिर से आपको फिर से बोट फायर करनी है बोट फायर करते रहना है तो दोस्तो हो सके तो आप गाड़ी उठाकर आसपास के जो छोटे कंपाउंट्स हैं वहाँ पर भी ढूंड सकते हैं या तो वो पानी के साथ साथ आपको मिल जाएंगे तो मैं आपको फॉरवड करकर और दिखाता हूं तो देखिए दोस्तो मैंने वहीं पर थोड़ी सी बोट फायर फिर से करी है तो मुझे यहाँ पर एक बोट और मिल चुका है एक सड़क पर बोट दिखा है देखिए दोस्तो मैं आपको दिखा रहा हूं मेरे पास बड़ा स्कोप नहीं है पर फिर भी मैं ट्राइ करता हूं इसे नोख करने की तो चलिए वैसे दोस्तो यह कहीं पर जाएगा तो नहीं वैसे तो नौक हो जाएगा अब मैं गाड़ी उठाकर इसके पास जाकर इसे मार दूँगा तो दोस्तो यह ती फिलाल ट्रिक एशिया सर्वर में ऐस टायर पर बोट लाने की आप ऐसे बोट लाज़कूते हैं इस वीडियो में इतना ही था होग करता हूं आपको पसंद आयो इस वीडियो को लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में